To all of you, welcome to Himrakshak. तो स्वागत है आप सभी का आज के इस Video में। आज हम बात करेंगे first practice set of Hindi section. आपका चाहे आप HP Police की तैयारी कर रहे हो, चाहे फॉरेस्ट गार्ड की तैयारी कर रहे हो, चाहे पटवारी की तैयारी कर रहे हो, और कोई भी एग्ज़ाम जिसमें हिंदी आती है, उन सभी एग्ज़ामों के लिए ये Video काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कृपया करके इस Video में जितने भी आपको क्वेश्चन करवाए जाएंगे ध्यान से पढ़ना और एंड ऑफ द Video आपने स्कोर बताना है कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। चलिए Video को स्टार्ट करते हैं हमारे सबसे पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, आपको बताना है शुद्ध शब्द आपको चुनना है। पहला क्वेश्चन देखिए, अधिकांश कैसे लिखते हैं, फिर परीक्षक कैसे लिखते हैं, फिर फिर आपका महाऔषधि कैसे लिखते हैं, ये आपको बताना है। जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन पुट हो रहे हैं तो आप Video को पॉज करें और क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश किया करो। इस क्वेश्चन का सही जवाब है A is the correct answer. ठीक है, अधिकांश हम ऐसे लिखते हैं। एक बार अभी कॉपी पर भी लिख लो, अधिकांश कैसे लिखते हैं, सी ऑप्शन जैसे लिखते हैं। ठीक है, देन बात करें प्रेक्षक कैसे लिखते हैं, B option is the correct answer. ठीक है, कॉपी पर अभी के अभी लिख लो। देन थर्ड का कौन सा सही होगा, लगा लिया होगा अभी तक आपने tick, A is the correct answer. ठीक है, महौषधि ऐसे लिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव। इसमें आपने बताना है अन्वेषण कैसे लिखते हैं और व्यतीत कैसे लिखते हैं। तो फोर्थ का D is the correct answer, अन्वेषण में आधा न होता है। ठीक है, देन फिफ्थ क्वेश्चन की बात करें तो हम व्यतीत ऐसे लिखते हैं, ऑप्शन ए जैसे। शुद्ध शब्द का लर्न करने का ट्रिक सिर्फ और सिर्फ यही है कि आप बार-बार शब्द को लिखें। जैसे अन्वेषण को कम से कम तीन से चार बार अभी आप लिख लें कॉपी पर, व्यतीत को लिख लें तो आपको पेपर में नहीं भूलेगा यदि आ गया ये सेम टू सेम शब्द। नेक्स्ट बात आती है व्यू का संधि विच्छेद क्या होगा, option A B C D. Then सातवां क्वेश्चन है सूत का तत्सम आपको बताना है। देन एट्थ क्वेश्चन है आपका माली का स्त्रीलिंग बताना है। पढ़िए तीन क्वेश्चन और जवाब देने की कोशिश किया करो।
उम्मीद करता हूं अभी तक आपने जो है वो उत्तर दे दिए होंगे। तो सिक्स्थ क्वेश्चन की बात करें तो सिक्स्थ क्वेश्चन में आपका ब्यू का संधि विच्छेद बी प्लस उह होगा, ठीक है। देन अभी बात करें तो संधि, ठीक है, संधि के भेद पूछ लिए जाएं, संधि के कितने भेद होते हैं, तो आपको याद रखना है तीन भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, ठीक है। क्या बोला मैंने? स्वर्ग संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, ठीक है। देन सेवंथ क्वेश्चन की बात करें तो इसमें आपने बताना है सूत का तत्सम क्या है। C is the correct answer, सूत्र, ठीक है। यदि हम बात करें तत्सम शब्द कौन से होते हैं, एक होते हैं आपके तत्सम, एक होते हैं तद्भव, ठीक है। पहला तत्सम, दूसरा तद्भव। तत्सम जो है वो संस्कृत भाषा से लिए गए हैं, दोनों, दोनों ही संस्कृत से हैं, बट डिफरेंस क्या है, माइनर सा डिफरेंस है। जो तत्सम शब्द होते हैं वो संस्कृत से लिए गए हैं, बट इनमें कोई भी चेंज नहीं किया जाता, हूबहू वैसे ही जैसे संस्कृत के शब्द होते हैं वैसे ही हिंदी में प्रयोग कर लिए जाते हैं, वो सब तत्सम हो जाते हैं। देन तद्भव की बात करें तो ये जो शब्द हैं इनमें थोड़े-थोड़े चेंजेस किए जाते हैं, देन अपनाए जाते हैं हिंदी भाषा द्वारा, ठीक है। तो ये तद्भव होते हैं, दूसरा शब्द तत्सम। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब था C is the correct answer. Then बात करें आठवें क्वेश्चन की, इसमें आपने बताना है माली का स्त्रीलिंग क्या है। माली, मालिन, मालिन, मालिनी। तो जल्दी से बताएं। B is the correct answer, मालिन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। इसमें आपने बताना है गीत का बहुवचन, आपने बताना है गीत, गीतें, गीतों, गीति, गीतियां। बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन है A is the correct answer. Next question है दसवां, शोकाकुल में समास आपने बताना है कौन सा है, द्वंद्व, बहुव्रीहि, तत्पुरुष, अव्ययीभाव। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है C is the correct answer, ठीक है। अगर आपको पूछ लिया जाए एग्जाम में समास के भेद कितने होते हैं, मैंने क्वेश्चन बोला समास के भेद कितने होते हैं, तो आपको वहां पर टिक लगाना है छह भेद। चार तो ये हो गए, द्वंद्व, बहुव्रीहि, तत्पुरुष, अव्ययीभाव। इसके अलावा कौन कौन से, इसके अलावा बच गया आपका द्विगु और कर्मधारय। द्विगु, द्विगु और कर्मधारय, ठीक है, कर्मधारय। ये आपके छह भेद हैं टोटल समास के। देन बात करें इलेवेंथ क्वेश्चन की, इसमें आपको पूछा है क्रिया शब्द का आपको विशेषण बताना है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है A is the correct answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। इसमें आपको बताना है, काफी अच्छे कंसेप्ट है इस स्लाइड में, आपको बताना है परलोक में उपसर्ग क्या है, A B C D. Then फेरा में प्रत्यय क्या है, ए बी सी डी। चुनिए आप ऑप्शन अपने नॉलेज से। तो लगा लिया टिक। तो बारहवें का सही जवाब है A is the correct answer. तेरहवें की बात करें तो D is the correct answer. अब बात आती है उपसर्ग क्या होते हैं, दूसरी बात आती है प्रत्यय क्या होते हैं। ठीक है, उपसर्ग जो है वो किसी भी शब्द से, किसी भी शब्द से, जैसे फॉर एग्जांपल शब्द है हमारा हार, इस शब्द के आगे जोड़िए कोई भी शब्द, फॉर एग्जांपल मैंने जोड़ा बिहार, तो ये जो शब्द है ना, ये शब्द आपका उपसर्ग है। ठीक है, मैंने बना लिया प्र प्लस हार, प्रहार, तो मेरा प्र है ना जो, ये उपसर्ग है। होगी बात क्लियर। किसी भी शब्द के पहले जो शब्द जोड़ा जाता है वो उपसर्ग होता है। ठीक है, इजी सी बात है। देन बात करें प्रत्यय क्या होता है। मैंने बोला प्रत्यय क्या होता है। देखिए किसी भी शब्द, जैसे फॉर एग्जांपल फेर था ना, फेर, फेर, इसके एंड में ऐसा शब्द जोड़ो कि इसका अर्थ ही चेंज हो जाए। इसके एंड में जुड़ा था आ, आ, ठीक है, बन गया फेरा। तो लास्ट में एंड में जुड़ने वाला शब्द जो है, किसी भी शब्द के एंड में जुड़ने वाला ऐसा शब्द जो इस मूल शब्द के अर्थ को चेंज कर दे, इसे प्रत्यय कहा जाता है। हुई बात क्लियर या नहीं हुई? ठीक है जी, चलें नेक्स्ट स्लाइड की ओर। हमारा फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, आपको बताना है आशा का पर्यायवाची शब्द।
जैसे सिनोनिम होते हैं ना हिंदी में, इंग्लिश में, तो वैसे ही इसे आप समानार्थी शब्द या पर्यायवाची शब्द भी कह सकते हैं हिंदी में। तो इसमें आपने बताना है कौन सा ए है आपका अमोद, बी है अनुमति, सी है प्रमोद, डी है तिमीर। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका B is the correct answer. Next question की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास फिफ्टींथ क्वेश्चन। इसमें आपको बताना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं मुहावरे और लोकोक्तियाँ। हर एक एग्जाम में यदि हिंदी आती है तो इस टॉपिक पर क्वेश्चन आना कंफर्म है। तो आपको क्या करना है, इस टॉपिक को कैसे टैकल करते हैं, तो आपको दिन के कम से कम भी पाँच से दस लोकोक्तियाँ और मुहावरे पढ़ लेने हैं। लर्न करने की बिल्कुल कोशिश नहीं करनी है, आपको सिर्फ और सिर्फ रीड करने हैं, ठीक है। इसी प्रकार से पर्यायवाची और विपरीत शब्द या विलोम शब्द भी आप वैसे कर सकते हो। पाँच पाँच डेली के करने हैं तो आपको ये इजी लगने लग पड़ेंगे, ठीक है। तो आपको इसमें बताना है जड़ खोदना का मुहावरे का अर्थ क्या होता है। ए है समूल नष्ट करना, बी है साहसिक कार्य, आपका सी है सर्वोपय करना, डी है आपका अधिक घमंड करना। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है A is the correct answer, ठीक है। यदि आप दिल्ली के पाँच से दस लर्न करेंगे ना, एक बार आपने गो थ्रू करना है, लर्न करने की बिल्कुल कोशिश नहीं करनी, किसी भी टॉपिक की बात करें आपने सिर्फ और सिर्फ रिपीट करना होता है, ठीक है। रिपीट करो से लर्न करने की बिल्कुल कोशिश नहीं करनी है, रिपीट करना है, रिपीट, बस रिपीट, रिपीट पढ़ना है, रिपीट। जैसे हमें ए टू जेड उन्होंने लर्न नहीं करवाया था, उन्होंने रिपीट करवाया था, जो आज तक याद है। यदि आप रिपीट करेंगे ना चीज़ों को तो आपको ज़्यादा चांसेस होते हैं लर्न करने के, ठीक है, लर्न होने के। तो ये थी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपके पंद्रह में से चौदह नंबर ही आए होंगे, इससे ऊपर पंद्रह आउट ऑफ पंद्रह भी आधे बच्चों के जरूर आए होंगे। यदि आपके तेरह हैं तो वेल एंड गुड, तो भी ठीक है। यदि इससे नीचे हैं तो आपको और ध्यान देना है, इम्प्रूवमेंट करनी है। अगली बार मॉक टेस्ट पेपर आएगा, अगली बार practice Set आएगा, तो आपको चौदह या पंद्रह नंबर ही लाने हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो जरा सी भी हेल्पफुल लगी, जरा सी भी आपको इंफॉर्मेटिव लगी, तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आपको इसी प्रकार का कंटेंट जो है इस चैनल पर प्रोवाइड किया जाता है। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।